लोवी के स्टार्ट में हमें एक फार्म हाउस को दिखाया जाता है जहाँ पर रात का वक्त था और एक चमकती हुए रोशनी उस फार्म हाउस में दिखाई देती है ये चमकती हुए रोशनी कोई और नहीं बल्कि एक मैजिकल क्रियेचर था अब जब सुबा होती है तो फॉर्म का ओनर ये देखता है कि उसके फॉर्म को किसी ने बरबाद कर दिया है अब उस ओनर को बहुत ज़्यदा कुस्सा आता है क्योंकि ये सब उस रोशनी की वज़ा से हुआ था अब फॉर्म का ऑनर अपने तीनों बेटों को बुलाता है और कहता है कि अब तुम तीनों को इस फॉर्म की पहरेदारी करनी होगी और यहीं पर हम ऑनर के सबसे चोटे बेटे जॉन को देखते हैं जॉन को सब ही निकमा समझते थे और उसके बड़े भाई भी उसकी अच्छाई का फाइदा उठाते थे जॉन के भाई उसको अकेले ही पहरेदारी करने का कहते हैं जॉन भी इस काम के लिए मान जाता है और पहरेदारी के लिए अकेला ही तैयार हो जाता है अब जब जॉन फॉर्म पर बैठा हुआ था तो अचानक से वहाँ पर उसको कुछ आवास सुनाई देती है वो अपने पीछे मुल कर देखता है तो उसके पीछे एक वाइट कलर का खोड़ा खड़ा था जॉन को अपनी आँखों पर यकीन नहीं होता कि उसने इतना बड़ा और सुफेद कलर का खोड़ा देखा है अब वो उस खोड़े को पकरने की कोशिश करता है एक रसी वो खोड़े पर डाल देता है अब वो खोड़ा तेजी से भागने लगता है मगर तब ही जॉन उस रसी को पकर लेता है जिस वचा से जॉन भी उस खोड़े के साथ आगे चला जाता है मगर जब खोड़ा थोड़ा सा आगे चाता है तो वो अनबैलंस हो जाता है और दल दल में गिर जाता है अब जॉन उस खोड़े की मदद करता है उसको दलदल से बाहर निकाल लेता है तब ही जॉन देखता है कि उस खोड़े की आंखों में आंसू थे और ये देखकर जॉन उस खोड़े के लिए बहुत ज़्यदा पुरा फिल करता है जोन उस खोड़े से ये प्रोमिस लेता है कि आएंदा वो खोड़ा उनके फॉर्म पर नहीं आएगा जिसके बाद वो खोड़ा जोन को शुक्रिया कहता है और वहां से चला जाता है उसके बाद जोन भी अपने खर आ जाता है अब जॉन को तुबारा अपने फॉर्म से कुछ आवाजे आती है जब जॉन वहाँ पर चेक करने चाता है तो वहाँ पर जाकर वो हैरान हो जाता है वहाँ पर दो खोड़े बंदे हुए थे अब इससे पहले जॉन वहाँ पर कुछ समझ पाता उसको एक आवाज बताती है कि ये तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है जॉन जो पीछे मुर कर देखता है तो उसको एक चोटा गोड़ा नजर आता है जो कि उसको बताता है कि मेरा नाम फॉल है असल में फॉल उस खोड़े का बेटा था जिसको जॉन ने रात को बचाया था फॉल जॉन को बताता है कि मेरी मदर तुम से बहुत ज़दा खुश है इसलिए उन्होंने तुम्हारे लिए ही गिफ्ट पेजा है जॉन ये जुन कर काफी ज़दा खुश हो जाता है तब ही जॉन को अपने फादर की आवाज आती है अब जॉन जलती से बाहिर आता है और अपने फादर को बाहिर रखने की ही कोशिश करता है ताके वो अंदर ना चले जाएं अब जॉन अपने फादर की जाने के बाद फॉल पर बैट जाता है और फॉल बहुत ही तेजी से भागता है उसकी स्पीड को देखकर जान बहुत ज़्यदा हैरान हो जाता है अब एक जगा पर पहुँचकर फॉल सीटी बजाता है अब फॉल की सीटी को सुनकर स्टेबल में खड़े हुए तो खोड़े भी उनके पास आजाते हैं जान ये सोचता है कि वो इन घोड़ों को मारकेट में ले जाकर बेच देगा जान उन घोड़ों को मारकेट में लेकर चाता है तो उन शानदार घोड़ों को लोग देकर हैरान हो जाते हैं किसी ने भी ऐसे शानदार घोड़े कभी नहीं देके थे यहां पर काफी ज़दा लोग जान से घोडों को खरीबने की बात भी करते हैं अब फॉल भी जान को ये कहता है कि वो ये दोनों घोडे उस बुड़े आत्मे को बेचते मगर जान ये दोनों घोडे किंग को ही बेचना चाता था जब किंग वहां पर आता है तो उसको भी ये दोनों घोड़े बहुत ज़दा पसंद आते हैं मगर किंग का मिनिस्टर उससे कहता है कि उसको ये दोनों घोड़े चोरी के लग रहे हैं किंग इसी बात का फाइदा उठाकर बगेर पैसों के चौन से वो दोनों घोड़े ले लेता है चौन किंग से जो पैसों की बात करता है तो किंग उसको बगेर जवाब दिये वहाँ से चला जाता है फॉल यहां पर जॉन को डारता है और कहता है कि मैंने तुमें कहा था ये दोनों घुड़े उस बुड़े आत्मी को बेच दो खैर फॉल जब जॉन को उदास देखता है तो वो दुबारा से सीटी बचाता है और वो दोनों घुड़े जॉन के पास आजाते है लेकिन उन दोनों खोडों की वज़ा से किंग की बगी पलट चाती है और वो आटे की पोरियों में गिर जाते है अब किंग को इस पास से बहुत ज़ादा गुसा तो आता है मगर किंग चैंबर की वज़ा से कुछ भी नहीं कहता और वो जॉन से इन घोडों की कीमत लगाने का कहता है जॉन उन घोडों की बहुत ही ज़ादा कीमत लगाता है जिस पर किंग के लोग उसको सजेस्ट करते हैं कि वो जॉन को अपने पास ही काम करने के लिए रख ले क्योंकि जब जॉन यहां पर रहेगा तो किंग अपने बेस्टी का बतला भी ले सकते हैं जॉन भी उनके बात को एक्सेप्ट कर लेता है और वहां पर रहकर किंग के कामों को करने लगता है अब किंग का असिस्टेंट किंग से कहता है क्यों न हम जान से एक फिनिक्स बर्ड को बलवाएं वो एक फायर बर्ड था और उसको लाना बहुत जादा मुश्किल था अब किंग का असिस्टेंट ये कहता है कि उसको लाना बहुत मुश्किल है और जॉन उसको कभी भी ला नहीं सकेगा और तब ही आप जॉन को मौत की सजा सुना देना अब किंग को अपने असिस्टन का आइडिया बहुत अच्छा लगता है किंग अब ये सब जॉन से कहता है जॉन भी इस बात के लिए तयार हो जाता है अब फॉन को जब ये बात बदा चलती है तो वो जॉन से कहता है कि ऐसा करना बहुत ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि जिसने भी ऐसा किया है और जो भी उस बर्ट की तलाश में गया है कभी भी वापस नहीं आया मगर जॉन ने ये चैलेंज एकसेप्ट कर लिया था इसलिए वो पीछे नहीं हट रहा था अब फॉल को भी जॉन की मदद करना थी इसलिए अब वो जॉन को एक जंगल में ले जाता है जहां पर वो उसको एक ट्रीम नट दिखाता है वो जॉन को बताता है कि ये फायर बर्ड के स्पेशल नट्स है और वो इनको बहुत ज़्यदा पसंद करता है मगर ये नट्स ऐसे हैं जैसे ही वो फायर बर्ड इनको खाएगा वो गहरी ने में सोच आएगा जिसके बाद हम उसको आसानी से पकर लेंगे जिसके बाद अब ये दोनों उस जगा पर पहुँच जाते हैं जहां पर फायर बर्ड रहता था वो उसको ये भी बताता है कि फायर बर्ड समीन के नीचे रहता है अब वो उस जगा पर कुछ नर्स को पहेंद देते हैं और उस फायर बर्ड के बाहिर आने का वेट करते हैं अब जैसे ही वो फायर बर्ड नर्स की खुश्पु सुनता है तो वो समीन से बाहिर आ जाता है अब वो फायर बर्ड मज़े से उन नर्स को खा लेता है जिसके बाद वो पे खोश हो जाता है अब जैसे ही जोन उस फाइर बैट को पकरने चाता है तो वो तुबारा से जिन्दा हो जाता है अब वो फाइर बैट जोन के पीछे पर जाता है वो उनको पकरने के लिए जोन और फॉल के पीछे भागता है जिसकी बचाạnhा से पूरे आiling पर आग लग जाती है उस फायर बर्ड ने जॉन और फॉल को पकर लिया था जिसकी बाद जॉन अपने पास आखरी नट पड़ा हुआ उसकी तरफ फैंक देता है जैसे ही वो फायर बर्ड उस नट को खाता है वो भेहोश हो जाता है अगली सुबर जब वो जाकता है तो उसको पता चलता है जैसे ही वो फायर बर्ड अजाद होता है वो अपने पंक पहला कर वहां से उर जाता है और जाते हुए वो अपना एक पंक चॉन को दे देता है और वो पंक हीट की बज़ा से लो कर रहा था फॉल चॉन को कहता है कि किंग अब तुम्हें नहीं छोड़ेगा मगर चॉन फॉल से कहता है कि शायद वो इस पंक से किंग को ये यकीन दिलवा दें कि उन्होंने फायर बर्ड को पकड़ा था जब वापिस चॉन किंग के पास जाता है तो किंग चॉन की किसी वे बात पर यकीन नहीं करता अगले ही दिन चॉन को मौत की सजा के लिए लाया जाता है चॉन वो पंक निकाल कर सब को दिखाता है मगर वो पंक अब गलो नहीं कर रहा था और किंग चॉन को मारने का कहता है जब किंग चॉन को मौत की सजा देने लगता है तब ही वहाँ पर फाइर बर्ट आ जाता है जिसको देखकर सभी लोग बहुत ज़्यदा हैरान होते है और वहाँ पर इकटे सभी लोगों को जान की बातों पर यकीन आ जाता है जिसकी बचा से अब किंग को जान की सजा खतम करने पड़ती है और साथ ही जॉन को किंग प्रमोशन भी दे देता है इस बात पर किंग और भी ज़दा गुस्सा होता है अब वो अपने मिनिस्टर को कुछ और प्लैन सोचने का कहता है बहुत ज़दा सोचने के बाद किंग का मिनिस्टर उसको एक आइडिया देता है वो कहता है कि क्यों ना हम इस पार जान को एक मांटन की प्रिंसिस को लाने भेजें पहले तो जान इस बात पर कामयाब नहीं होगा और अगर वो ऐसा कर लेता है तो इसमें आपका ही फाइदा है आप उस प्रिंसिस से शादी कर लेना दोनों ही तरफ में आपका फाइदा है किंग को ये आइडिया बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और वो जॉन को इस मिशन पर भेश देता है अब जॉन उस सार मांटन पर पहुँच आता है जहां पर वो प्रिंसिस रहती थी वो देखता है कि मांटन पर कैसल के अंदर चानी का रास्ता एक बहुत ही मोटी बर्फ से बना हुआ है जिसको तोड़ना बहुत ही सदा मुश्किल था तब ही अचानक से वहाँ पर फायर बर्ट का एक पंक उड़कर आता है और उस बर्फ की दिवार में लग जाता है जिससे वो दिवार तूट जाती है जिससे वहाँ पर एक पानी का सेला बचाता है फॉल उसमें बह कर नीचे गिर जाता है और एक स्नो बाल की तरहां मांटन से नीचे गिर जाता है जानक कैसल के अंदर चाता है उसको वहाँ पर बहुत जादा लड़किया नजर आती है और वो सभी लड़किया सो रही थी अब उन में से असल प्रिंसिस कौन से थी ये जानना बहुत ही जादा मुश्किल था लेकिन उस फायर बर्ट का एक बंग खाकर एक लड़की के बास किर जाता है जिससे के जान ये बास समझ आता है कि वो ही लड़की प्रिंसिस है जान उस लड़की के खुबसूर्टी को देखकर हैरान हो जाता है और उसको बताता है कि उसके किंग उससे शादी करना चाते है मगर वो लड़की जॉन से कहती है कि अगर तुम्हारे किंग इतने ही ज़दा बहादर होते तो वो मुझे यहाँ पर खुद लेने आते और वो यह कहकर वो प्रिंसेस पहार से नीचे कूच जाती है जॉन भी अपने जान की पर्वाद नहीं करता और उस प्रिंसेस के पीछे कूच जाता है अब फॉल उन दोनों को वहाँ पर बच्चा लेता है और दोनों को अपने उपर बिठा कर अराम से नीचे ले आता है फॉल चॉन को देखकर ये समझ किया था कि चॉन प्रिंसिस को पसंद करने लगा है फॉल उसको समझाता है कि अगर ये बात किंग को पता चल गई तो तुम्हारे लिए मुसीबत और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी यहाँ पर प्रिंसिस भी सब बाते चुपकर सुन लेती है प्रिंसिस को भी ये लगता था कि वो शायद चॉन को पसंद करने लग गई है इसके बाद वो लोग किंग के पास वापिस जाते हैं बहाँ पर सभी लोग इतने खुब्सूरत प्रिंसेस को देख कर हैरान हो जाते हैं अब किंग जब जान को जिन्दा देखता है तो उसको घुसा तो आता है मगर किंग के आत्मी उसको समझाते हैं कि इसमें उसका ही फाइदा है अब वो लोग जॉन को प्रिमोट भी कर देते हैं मगर जॉन इन सबसे जदा खुश नहीं था उसको प्रिंसेस के फिकर थी अब वो छुपकर प्रिंसेस के पास चाता है इससे पहले कि वो प्रिंसेस को कुछ बताए किंग के लोग आगर प्रिंसिस को वहां से ले जाते हैं अब किंग प्रिंसिस को शादी के लिए प्रोपोस करता है मगर प्रिंसिस उसे कहती है कि वो एक शर्ट पर शादी करेगी कि अगर वो प्रिंसिस को वो रिंग ला कर दें जो उसकी दादी की थी और वो रिंग एक सुमंदर में गिर गई थी और वो रिंग जब तक उसके पास नहीं आ जाती वो शादी नहीं कर सकती अब प्रिंसिस की बास Sink वहां पर परिशान हो जाता है मगर तभी वहां पर जान आता है जान को जब किंग देखता है तो ये काम भी जॉन को कह देता है जॉन फॉल से उस किंग के बारे में बात करता है मगर फॉल उसको कहता है कि उस रिंग के बारे में उसको कोई भी नौलिज नहीं है मगर फॉल इस बारे में अपनी मदर से बात करता है वो उसको बताती है कि वो रिंग वेल के पेट में है जो वेल उनको सुमंदर के बीच एक आईलेंड के पास मिलेगी अब जॉन फॉल के साथ जाता है मगर वहाँ पर कुछ बर्ड्स के टकराने से फॉल नीचे किर जाता है और पता चलता है कि जॉन उस वेल तक पहुँच किया है जॉन पानी के नीचे बड़ी बड़ी संचीरों को देखता है और उन संचीरों से बंदी हुई एक बहुत बड़ी वेल को देखता है जब जॉन पानी से बाहर आता है तो फॉल उसको बताता है ये पूरा आइलेंड ही असल में वो वेल है, जिसके बारे में फॉल की मदर ने उसको बताया था, जॉन वेल से पूछता है कि ऐसा उसके साथ किस ने किया, वेल जॉन को बताती है कि उसने गलती से कुछ शिप्स को निगल लिया था, इसलिए वहां पर बाकी सेलर्स ने उस व तिलवा दे, तो वो इसके अंदर से शिप्स को निकाल सकता है, और अपने प्लैन के अकॉर्डिंग वो उस वेल की नाक में चले जाते हैं, और उसकी नाक को टिकल करने लगते हैं, तभी उस वेल को एक बहुत बड़ी छींकाती है, और वो सब भी शिप्स उसके अंदर से जाती है, जिसके बाद ये वेल उस समंदर के अंदर दोबारा चली जाती है, उस वेल के जाने के बाद चौन को वो रिग याद आती है, और चौन उतास हो जाता है, यूक्छ अप जा चुकी थी, मगर तबह भाबर एक ट्रैप रिंग को लेकर आजाता है, और वो चौन को कहाल जो बताता है कि ये वेल ने कृछी एंधुकि वेल दिलकी बातो चान ले दा यसके बाद वो रिंगो लेकर प्रेशेस के पास जाते हैं। जहां पर उंकी नजर उस पर भी जाती है जिसको किंग ने बीडिंग से बांफ दिया था जॉन फ्रिंसिस को रिंक देता है जिसे देख suicide है कि जॉन उसके लिए कुछ भी कर सकता है उधर दूसरी तरफ किंग का अद्मी walock portrayed TL इंसे देख रहा था वो जब फॉल को प्रिंसेस की विंडो पर देखता है तो वो फॉल को शूट कर देता है और जॉन जहां कर भी फॉल को बचा नहीं पाता इसके बाद किंग ये इलान करता है कि जॉन को प्रिंसेस के किटनैप करने के जुर्म में नौकरी से निकाला जाता है और कुछी दिनों उसको मौत की सजा मिलेगी तभी अधिनस फॉल से मिलती है और उसको बताती है कि उसके एक आइडिया की वजा से चॉन और भी जड़ा मुसीबत में फस गया है। जिस पर किंग का आदमी उसको कहता है कि पहले वो इन सब चीजों को जान पर आस्मा कर देखे अब प्रिंसिस फॉल को इस बाद से बचने का तरीका बताती है अगर वो पहले पॉर्ट में उसकी दादी की रिंग और दूसरे पॉर्ट में उस फायर पर्ट का पंग और तीसरे में लाइफ और डेच फ्लावर्स डाल दें तो जान की लाइफ बच सकती है फॉल प्रिंसिस से उन फ्लावर्स के बारे में पूछता है जिस पर प्रिंसिस फॉल को कहती है कि वो फ्लावर्स उसको दुनिया की आखरी कोने में मिलेंगी। फॉल कहता है कि इन सब में तो बहुत जादा वक्त लग जाएगा लेकिन प्रिंसिस उसको कहती है कि तुम्हारी स्पीड से ये काम जल्दी हो जाएगा। फॉल इंजिड होने के बावाचूत उन फ्लावर्स को लेने चाता है और अगले सुपा वो पॉर्ट्स भी त्यार हो जाते हैं और यहां पर किंग ये सोचता है कि यही सही वक्त है सब को ये बताने का कि वो कितना रहम दिल है वो सब को ये बताता है कि ये प्रॉसेस असल म चौन को दिया हुआ दूसरा मौका है क्योंकि वो अगर इन सब में काम याब हो गया तो वो चौन को अजाळ कर देंगे इसके बाद वो चौन को उस पॉर्ट में तकील देता है और प्रिंसिस भी चुपके से अपनी रिग उस पॉर्ट में ताल देती हैystemche wants और उस के मेजि कर फॉरन ही दूसरे पॉर्ट में गिर जाता है जिसके बाद जॉन तीसरे और फाइनल पॉर्ट में गिरता है प्रिंसिस फॉल के आने का इंतजार कर रही थी दूसरे तरफ हम देखते हैं कि फॉल उस फॉल तक पहुच गया था लेकिन उस फॉलवर को तोड़ने से पहले की देथ हो जाएगी लेकिन इस बात की परवाग किये बिना वो उस फूल को तोड़ लेता है उधर बागी सब लोगों को ये लग रहा था कि जॉन मर गया है और वो सभी लोग उदास होकर वहां से जाने लगते हैं पर तभी वहां पर फॉल आ जाता है जो के उस फ्लॉर को उ महां से चला जाता है सभी लोग इस बात को देखकर बहुत जादा खुश होते हैं और वो अपना नया किंग जान बना लेते हैं जान और प्रिंसेस फॉल को ढूर्डने जाते हैं फॉल को ये लग रहा था कि अब भूप मरने वाला है में फर्री को बताती है कि वो फ्लॉर स सिर्फ उसका टेस्ट ले रहा था मूवी के लास सीन में हम जॉन और प्रिंसिस के शादी को देखते हैं और इसी के साथ ही मूवी यही पर एंड